नमस्कार व्यूअर्स, पलकों की छांव सीजन टू में देखने को मिला काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स, जहां पर देखने को मिला कि अब तान्या को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है, क्योंकि जहां पर अंशुमान वहां पर कॉलेज होता, कॉलेज के पास ही एक टेंडर ले लेता है, जिसकी वजह से जो तान्या होती है वो जानती है कि ये सब कुछ अंशुमन जानबूझकर कर रहा है। तो वहाँ पर अंशुमन पर आपकी बार फिर सवाल उठाए जाते हैं, जहाँ पर पूछ रहे होते हैं कि तुमने कॉलेज के पास ही ये टेंडर क्यों लिया। तो वहाँ पर अंशुमन बोल देता है, मुझे पता है कि सुमन और जो नंदनी है उनके साथ कोई बदतमीजी कर रहा है, कोई गुंडे उन्हें छेड़ रहे हैं, लेकिन ये दोनों हमें सच नहीं बता रही हैं। जहां पर नंदनी और सुमन से पूछा जाता है तो दोनों झूठ बोल देती हैं, बोल देती हैं कि ऐसा कुछ नहीं है भाई, आपको गलतफहमी हुई है। नंदनी की ये बातें सुनकर पूरे परिवार को विश्वास हो जाता है कि अंशुमन को शायद कोई गलतफहमी हुई है। लेकिन अब सबसे बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलेगा, जहां पर तान्या खेलने वाले है सबसे खतरनाक खेल, जहां पर वो लेना चाहती है सुमन की जान। तो देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि क्या तान्या अपने मकसद में हो पाएगी कामयाब, जहां पर वो उसे मारने की कोशिश करेगी तो अंशुमन वहां पर पहुंचने वाला है। क्या समय रहते अंशुमन बचा पाएगा सुमन को?